Hi guys, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है आपका Meerasinghmakeover चैनल में। और आज मैं लेकर आई देखिए बहुत प्रीटी सा मेकअप, और आज ये मेकअप मैं सिखाने वाली हूँ आप लोगों को। तो आज बिगनर्स के लिए होने वाली है बहुत अच्छी सी क्लास। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना देरी के, let's go.
तो आज मैं बताने वाली हूँ आपको बहुत flawless base बनाना, बट उससे पहले हम करने वाले हैं आई मेकअप। तो फर्स्ट हम आई मेकअप करेंगे और आई मेकअप भी आज मैं आपको बहुत प्यारा सा सिखाने वाली हूँ, बिना कट क्रीज के बहुत ब्यूटीफुल सा आई मेकअप सिखाने वाली हूँ। एंड उसके बाद हम सीखेंगे flawless base कैसे बनाएं, कैसे achieve करें। आप नॉर्मली प्रोडक्ट से भी flawless base बना सकते हैं। तो गाइस, जो लोग भी मेरे चैनल पर नए हैं, जो लोग भी मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक कर दीजिएगा and hit the bell icon की जो भी मैं वीडियो डालूँ उसका Notification सबसे पहले आपको मिले। एंड शेयर भी कर दीजिएगा जो भी है आपकी फ्रेंड्स सर्कल में। और फर्स्ट देखिए मैंने कर ली है अपनी आईब्रो सेट, और आईब्रो सेट मैंने की है पीएससी की पैलेट से। जो पीएससी की पैलेट है, आप आईब्रोज किसी से भी सेट कर सकते हैं जिससे आपको ठीक लगे। अगर आपके पास कोई भी स्पेशल आईब्रोज फिलर नहीं है तो हमारे जो आई शेडो पैलेट्स होती है उसमें एक ब्राउन और ब्लैक कलर होता है, आप उसमें भी मिक्स करके कर सकते हैं, आप उससे भी कर सकते हैं। डार्क ब्राउन भी होता है, लाइट ब्राउन भी होता है, ब्लैक भी होता है। ज़रूरी नहीं है कि आपके पास फिलर हो तभी आप करें। तो देखो इन्हीं चीज़ों से बहुत flawless makeup हो जाता है और आज मैं ऐसी आपको सिखाने वाली हूँ। तो आप देख सकते हैं, अगर मैंने कर दिया इसको ब्लेंड ब्यूटी ब्लेंडर से, अब ब्लेंडिंग बहुत ज़रूरी है गाइस, ब्लेंडिंग नहीं करेंगे तो इस पर जो भी आप आई मेकअप देंगे वो बहुत अच्छे से आ, सेट नहीं होगा। तो आप देख सकते हैं। अगेन मैंने उठाया है, ये स्विस ब्यूटी की पैलेट है और देखिए स्विस ब्यूटी के प्रोडक्ट इतने कॉस्टली नहीं है। अगर आप एक बिगनर्स हैं तो आप इनके प्रोडक्ट ले सकते हैं। ये बहुत ही नॉर्मल रेट हैं, बहुत ही सस्ते हैं और आप इनसे मेकअप करना शुरू कर सकते हैं। तो देख सकते हैं अगेन मैंने इस लिया है बहुत लाइट ब्राउन कलर जो मैंने दिया है पूरी आईलेट पे। अगेन मैंने थोड़ा सा और उठाया है और मैं दे रही हूँ क्रीज एरिया पे। आप देख सकते हैं पहले मैंने बहुत लाइट उठाया था जो मैंने पूरी उस पर दिया आईलेट पे। अगेन मैंने थोड़ा सा और उठाया और मैं दे रही हूँ क्रीज एरिया पे एक फ्लफी ब्रश की सहायता से। गाइस देखिए प्रोडक्ट जो भी हो ब्रशेस आप थोड़े से अच्छे ले लीजिएगा क्योंकि ब्रशेस का बहुत बड़ा रोल होता है। अगर आपके पास ब्रशेस अच्छे हैं आपका आई मेकअप बहुत अच्छा होगा। आप देख सकते हैं आउटर कॉर्नर पे मैं डाल रही हूँ पर्पल कलर, मैंने लिया है पर्पल कलर। तो आज हम मैंने जो ड्रेस पहना है बट उसके थोड़ा सा कंट्रास्ट में करेंगे हम, क्योंकि हम सीख रहे हैं एक flawless base banana and flawless base के साथ मैं आपको एक फ्लॉलेस अच्छा सा आई मेकअप भी सिखा रही हूँ। तो आप देख सकते हैं आउटर कॉर्नर पे मैंने पूरे आईलिड पे, हाफ आईलिड पे मैंने पर्पल कलर दे दिया है, आप देख सकते हैं। और पर्पल कलर मैंने इसमें कर लिया है अच्छे से ब्लेंड। आप देख सकते हैं ब्लेंडिंग बहुत ज़रूरी है गाइस, क्योंकि एक अलग से हार्श लाइन नहीं दिखनी चाहिए जो मेरी नहीं दिख रही है, आप देख सकते हैं। अगेन इनर कॉर्नर पे मैंने दिया है थोड़ा सा गोल्डन कॉपर शेड, बहुत गोल्डन नहीं दिया है मैंने, थोड़ा सा कॉपर दिया है गोल्डन के साथ, आप देख सकते हैं। और ये मैं दे रही हूँ इनर कॉर्नर पे और इन दोनों को भी मैं करने वाली हूँ अच्छे से मर्ज, क्योंकि मर्जिंग बहुत ज़रूरी है। मर्जिंग नहीं करेंगे आप, मर्ज नहीं करेंगे तो हार्श लाइन दिखेगी, अलग अलग से एक वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। तो हमेशा गाइज़ ये ज़रूर याद रखिएगा कि आपको जब भी आई मेकअप करना है तो आपको ब्लेंडिंग बहुत अच्छी से करनी है, आप देख सकते हैं। दोनों को मैंने कर दिया है अच्छे से ब्लेंड और आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा लग रहा है। अगेन बोन एरिया पे मैं दे रही हूँ सिल्वर कलर और बोन एरिया पे आप सिल्वर कलर देंगे जिससे कि बोन एरिया आपका हाईलाइट हो और आई मेकअप आपका बहुत अच्छा लगे, आप देख सकते हैं। और बोन एरिया पे भी मैंने सेम पैलेट में से उठाया है हाईलाइटर, वही दिया है मैंने, स्पेशल कोई कलर नहीं दिया है। अगेन लाइनर लगा रही हूँ गाइज और ये पॉप का लाइनर है, आपके पास जो है आप लगा सकते हैं। पॉप के लाइनर भी बहुत कॉस्टली नहीं है, ये अच्छे हैं और आप ले सकते हैं। देखिए आप एक बिगनर्स के हिसाब से मैं सारे प्रोडक्ट भी दिखा रही हूँ, बता रही हूँ एंड मेकअप भी कर रही हूँ। मैं मिक्स मैच कर लेती हूँ और बहुत अच्छा मेकअप हो जाता है उससे। और लाइनर में थोड़ा सा बिंग दिया है और गाइस देख सकते हैं मैं वाटर लाइन पे दे रही हूँ वाइट कलर का काजल, आप देख सकते हैं। और ये वाइट कलर का काजल मैंने मंगाया है नायका से और ये नायका का है। और वाइट कलर का काजल लगाने से क्या होता है, जिनकी आईज छोटी होती है उनकी आईज थोड़ी बड़ी लगती है। अगेन नीचे मैं दे रही हूँ, देख सकते हैं मर्ज कर रही हूँ, एक ब्लैक आई शेडो उठाया मैंने, उससे मैं नीचे थोड़ा सा स्मर्ज करके लगा रही हूँ जिससे कि एक प्यारा सा आई पे लुक आए। अगेन ये है मस्कारा और ये मस्कारा है नायका का गाइज, आप देख सकते हैं। और ये अच्छा मस्कारा और मेरा तो ये फेवरेट है, तो मैं ज़्यादातर यही यूज़ करती हूँ videos में क्योंकि मुझे ये बहुत पसंद है। अगेन देखिए मैंने ली है आई, आई मैजिक की आई लैश है और आई लैश मैंने लगाई आई मैजिक की। और आई ग्लू अगर आपको बहुत अच्छा वाला चाहिए जिससे एकदम स्टिक हो जाए तो आप आई ग्लू Swiss ब्यूटी का ले सकते हैं, बहुत अच्छा आई ग्लू है। और आई लैशेज देखिए सेट हो गई, आई मेकअप बहुत अच्छा लग रहा है। अगेन देखिए फेस क्लीन कर लिया है मैंने, मैंने दिया है टोनर। टोनर की जगह मैंने रोज़ वाटर दिया है गाइज और रोज़ वाटर के बाद मैंने लगाई है सिटाफिल का मॉइस्चराइज़र। और गाइज देखिए Flawless base बनाने के लिए आपको मॉइस्चराइज़र बहुत अच्छे से लगाना है और अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आप इस पर सिरम भी लगा सकते हैं। मैं सिरम नहीं लगा रही हूँ क्योंकि मेरी स्किन ज़्यादा ड्राई नहीं है। अगेन मैं प्राइमर लगा रही हूँ, प्राइमर है कलर बार का गाइज और प्राइमर भी आपको बहुत अच्छे से लगाना है। प्राइमर मस्ट है गाइज, कभी भी आप बेस लगाते हैं तो प्राइमर बिल्कुल स्किप नहीं करना है, प्राइमर आपको ज़रूर लगाना है क्योंकि जब अगर प्राइमर नहीं लगाएंगे तो एक अच्छा Flawless base नहीं मिलेगा। अगेन देखिए ये मैंने उठाया है एली गर्ल का और एली गर्ल का मैं टू शेड डार्कर कंसीलर लगा रही हूँ। मैं ऑरेंज करेक्टर नहीं लगा रही हूँ, क्यों? क्योंकि मेरे बहुत ज़्यादा डार्क सर्कल या पिगमेंटेशन नहीं है। अगर आपके बहुत ज़्यादा डार्क सर्कल या पिगमेंटेशन नहीं है तो आप सिर्फ टू शेड डार्कर कंसीलर से भी अपना मेकअप कर सकते हैं। अपना बिल्कुल जो भी छोटे मोटे जो डार्क सर्कल है हल्के फुल्के वो टू शेड डार्कर कंसीलर से बिल्कुल हाइट हो जाते हैं, आप देख सकते हैं। अगेन देखिए ये है जो ये स्विस ब्यूटी का फाउंडेशन है गाइज और Swiss ब्यूटी का फाउंडेशन बहुत अच्छा फाउंडेशन है, प्लस रनी फाउंडेशन। और आप देखिएगा इससे ही कितना Flawless base बनने वाला है। ज़रूरी नहीं है कि मैं आपके लिए यहाँ पे हुडा यूज़ किया है या मैंने नार्स यूज़ किया है, मैंने नॉर्मली Swiss ब्यूटी का यूज़ किया है। और अगर आप इसे लगाने के लिए अच्छे से इसको आप ब्लेंड कर देते हैं, देखिए मैंने हमेशा बताती हूँ ब्लेंडिंग बहुत ज़रूरी है गाइस। जब आप इसको अच्छे से ब्लेंड करेंगे ना ये एकदम अपने आप इतना Flawless base निकल के आएगा, आप देखिएगा, आप खुद देखिए कितना अच्छा लग रहा है।
और एक आ, मैंने ब्रश की हेल्प से एप्लीकेशन की है, लेकिन देखिए मैं ब्लेंडिंग ब्यूटी ब्लेंडर से कर रही हूँ। और हाँ गाइस, जब भी आप ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ किए करिए तो ब्यूटी ब्लेंडर आपका डैम्प होना चाहिए, गीला होके अच्छे से निचड़ा होना चाहिए, उसमें पानी नहीं होना चाहिए। उससे बहुत Flawless base बनता है और बहुत अच्छा लुक आता है, आप देख सकते हैं। अगेन उसके बाद देखिए ये मैंने उठाई है शुगर की पैलेट है और इस शुगर की कंटोर पैलेट है और मैं कर रही हूँ कंटोरिंग। हम कंटोरिंग के लिए देखिए मैंने एक बड़ा सा फ्लफी ब्रश लिया, बहुत बड़ा नहीं, आप देख सकते हैं ये मीडियम नहीं है, जो आई के ब्रश है उसमें का फ्लफी ब्रश है और उससे मैं दे रही हूँ कंटोर। आप देख सकते हैं कंटोरिंग आपको कैसा करना। और गाइज ये जो है ना पाउडर कंटोर, ये ऑसम है, इससे बहुत अच्छी कंटोरिंग होती है। और आप बिगनर हैं तो आप इसी से करिएगा, क्यों? क्योंकि इससे क्या होता है कि आप अच्छे से ब्लेंडिंग कर सकते हैं, क्योंकि जो आप क्रीमी कंटोर करते हैं कई बार वो इतना डार्क लग जाता है तो ब्लेंड होना मुश्किल हो जाता है, फिर अलग से एक हार्श लाइन दिखती है जो बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। आप एक बिगनर है तो आप जब भी कंटोरिंग करें तो हमेशा पाउडर कंटोर करें। ये शुगर का पाउडर कंटोर बहुत अच्छा और ये बहुत महंगा भी नहीं है और आप ले सकते हैं। आप देख सकते हैं अगेन उसके बाद देखिए मैं हाईलाइटर यूज़ कर रही हूँ और ये स्विस ब्यूटी का ही है हाईलाइटर इन सेंस, ये है कंसीलर हाईलाइटर। आप देख सकते हैं अगर कंसीलर हाईलाइटर करने से क्या होता है, फेस हमारा इन्हेंस करके दिखता है, हमारे जो जितने भी फीचर्स हैं वो सारे उभर के दिखते हैं और मेकअप में ये बहुत ज़रूरी है गाइस। और आप देख सकते हैं मैं कहाँ कहाँ लगा रही हूँ गाइस। जब भी आप वीडियो देखा करिए, वीडियो पूरा देखा करिए। अगर आप आधा वीडियो देखते हैं तो आपको नहीं समझ आता है किसके बाद क्या लगाया है, तो जब भी वीडियो देखा करिए तो पूरा देखा करिए। और देखिए मैं इसे वहीं का वहीं ब्लेंड कर रही हूँ, पूरे फेस पे ब्लेंडिंग नहीं करनी है क्योंकि हम पूरे फेस पे फाउंडेशन कर चुके हैं। तो आप जहाँ भी लगाते हैं ये हाईलाइटर कंसीलर आपको वहीं का वहीं ब्लेंड कर देना है अच्छे से, क्योंकि क्या होता है जब जैसी हमारे कैमरे की लाइट्स पड़ती है या हम और अभी अब ब्लशर करेंगे और हाईलाइटर लगाएंगे तो उससे क्या होता है उसके बाद हमारा फेस जो है इन्हेंस करके दिखेगा, तो वो बहुत अच्छा लगता है गाइस। देखिएगा अभी आप, तो आप देख सकते हैं वहीं का वहीं अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। ब्लेंडिंग बहुत ज़रूरी है, आप अच्छे से ब्लेंड करेंगे। कभी भी गाइस ब्लेंडिंग करने में आप जल्दबाजी नहीं करेंगे, आप जब भी मेकअप करते हैं आप टाइम लेके ब्लेंडिंग करिएगा, बहुत ज़रूरी है टाइम लेना। और गाइस अगेन क्योंकि उसके बाद मैं लगाने वाली हूँ ब्लशर, और ब्लशर ली हुई है मैंने आई मैजिक की लूँगी। उससे पहले सॉरी मैं करने वाली हूँ बेक। और आप देख सकते हैं बेकिंग जो मैंने लिया है ये है के ब्यूटी का पाउडर, और ये के ब्यूटी का पाउडर थोड़ा कॉस्टली है। आप इसकी जगह फिटमी ले सकते हैं, आप इसके जगह स्विस ब्यूटी ले सकते हैं, आप इसकी जगह मार्स ले सकते हैं। मार्स के भी लूज़ पाउडर अच्छे हैं। और ये मैं दे रही हूँ बनाना, क्योंकि हमारी ज़्यादातर नॉर्मली स्किन होती है, जो मीडियम स्किन है तो उस पर बनाना ही जाता है, तो आप बनाना यूज़ करिएगा। अगर आप डस्की स्किन पे तो आप इसका डार्क कलर यूज़ कर सकते हैं, और बहुत फेयर है तो आप इसका बिल्कुल ट्रांसलूसेंट पाउडर यूज़ कर सकते हैं। अगेन मैं दे रही हूँ, देख सकते हैं ये ब्लशर, और ब्लशर है ये आ, मेरी आई मैजिक की पैलेट। आप मेरी और वीडियो विजिट करिए जाके, और वीडियो में देखिए मैंने आई मैजिक की पैलेट दे रखी है, मैंने शॉर्ट वीडियो डाली उसमें मैं पूरा आई मैजिक का पैलेट का ब्लशर नॉलेज बता चुकी हूँ। अगेन ये है नायका का हाईलाइटर, आप देख सकते हैं, और हाईलाइटर मैं दे रही हूँ बोन एरिया पे, आप देख सकते हैं। और ये कितना शाइन करने लगा देखते हैं, आप देख सकते हैं नोज़ पे।
और जब भी गाइज़ आप बेक करते हैं, जैसे मैंने अभी पाउडर बेकिंग की है तो जब भी आप बेक करते हैं तो एक कितना भी डुई फाउंडेशन लगा लें, एक मैट फिनिश आ जाता है जैसे आप लूज पाउडर लगाते हैं। लेकिन उसके बाद जब आप हाई हाईलाइटर लगाते हैं तो आपका फेस एकदम से हाईलाइट हो जाएगा और एक डुई फिनिश आ जाता है, आप देख सकते हैं। अगेन मैं ये लिपस्टिक लगा रही हूँ और ये जो लिप पैलेट है मेरी लिपस्टिक की, ये है क्राइलॉन के लिप पैलेट है गाइस। इसका मैंने एक शॉर्ट ट्यूटोरियल डाला है, आप मेरे चैनल पर जाइए और देखिए जाके कि आप दस लिपस्टिक खरीदने से अच्छा है कि आप एक लिप पैलेट ले लीजिए। बहुत सारी कंपनीज़ की आती हैं, आप उसे किसी भी मैच मिक्स करके, सॉरी मिक्स मैच करके आप लिपस्टिक बना सकते हैं। और मैं दे रही हूँ यहाँ पे बहुत लाइट कलर के लिपस्टिक, आप देख सकते हैं। अगेन उसके बाद ये है मेकअप फिक्सर और ये मेकअप फिक्सर क्राइलॉन का है, ये मुझे पसंद है। हालांकि मेरे पास स्विस ब्यूटी का भी है, बट ये मेरे को अच्छा लगता है। और देख सकते हैं गाइज ये कितना फ्लॉलेस बेस बना है, आप देख सकते हैं, और ये कितना डुई लग रहा है और कितना अच्छा लग रहा है गाइज। अगर आज की वीडियो आप लोग को अच्छी लगी हो, आप लोग के हेल्पफुल रही हो, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक कर दीजिएगा ऐसी अच्छी videos के लिए। और देखते रहिए, सीखते रहिए, नॉलेज लेते रहिए। मैं फिर लेके आऊँगी एक नया ट्यूटोरियल नए वीडियो के साथ। आप देख सकते हैं आज नॉर्मल प्रोडक्ट से ही कितना फ्लॉलेस बेस बनाना बताया आपको, और आप खुद देखिए कितना फ्लॉलेस लग रहा है एंड कितना डोई लग रहा है, कितनी शाइनिंग आ रही है गाइस। तो आप भी सीखिए, करिए, और प्लीज़ गाइस वीडियो देखने के बाद आप बिल्कुल प्रैक्टिस करिए, घर में किसी का भी करिए, प्रैक्टिस करते रहिए, सीखते रहिए। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।